Students, welcome back my YouTube channel JSSC for physics. AKTU first year second year result update copy checking को लेकर आई बहुत बड़ी अपडेट। आज मैं इन दो टॉपिक पे बात करूंगा, साथ ही साथ मैं आपको इस पर बात करूंगा। यार ये कमेंट काफ़ी आ रहा, काफ़ी बच्चों का डाउट है कि सर हम स्पेशल कैरी ओवर का एग्जाम का फॉर्म भर देते हैं पर एग्जाम नहीं देते हैं और मेरे चैलेंज इवैल्यूएशन का रिजल्ट आने पर बैक क्लियर हो जाता है, तो मेरा फाइनल मार्कशीट में सब्जेक्ट में एब्सेंट शो करेगा या फिर जो चैलेंज इवैल्यूएशन में ठीक होके रिजल्ट आया है वो शो करेगा। भाई ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मैं आपको इसका सोल्यूशन आज दूंगा, इसी वीडियो में बताऊंगा आपको। पर थोड़ा मैं आपको कह रहा हूँ इन बच्चों के लिए जिनका अभी ये भी डाउट है, तो मैं बता रहा हूँ आप 25 से पहले पेमेंट मत करना। अब स्पेशल कैरी ओवर का फॉर्म 25 से पहले उसका पेमेंट मत करना, थोड़ा वेट कर लो। मुझे लगता है AKTU खुद इसका ऑफिशियल नोटिस डालेगा खुद। वैसे मैं अनुराग त्रिपाठी सर से पूछा हूँ, क्या उन्होंने रिप्लाई किया मैं बताऊंगा उसका भी आपको। पहले इसका बात कर लूँ जो जिसके लिए वीडियो बना रहा हूँ। क्या बात था कि कॉपी चेकिंग को क्या अपडेट आई है और AKTU first year second year का रिजल्ट क्या है। देखो मैंने आपसे पहले भी कहा था आपका कॉपी सारा चेक हो चुका है। मैं बता रहा हूँ कॉपी का जो हाल है इस बार थोड़ा बेटर है, समझो बेटर है, बेस्ट नहीं है। एक होता है गुड, एक होता है बेटर, एक होता है बेस्ट, मतलब मॉडरेट है। मतलब ये नहीं कह सकते हो यार कि कॉपी इतना ख़राब चेक किया, ठीक ठाक चेक किया, इतना अच्छा नहीं चेक किया। अच्छा समझते हो यार, अच्छा समझते हो कि किसी का बैक ना लगे। मतलब अप्रॉक्स में 1000 कॉपी चेक की उस बंदे ने, किसी बंदे ने मान लो 100 कॉपी चेक किया, बहुत ज़्यादा हो गए, 100 में उसने 90 लोगों को पास किया, 10 लोगों को बैक लगाया, इसे कहते हैं बेस्ट। यदि उसने 100 में, यदि उसने 100 में 70 लोगों को पास किया, 30 लोगों की बैक लगाई, इसे कहते हैं बेटर। और गुड किसे कहते हैं, इसका आधा कर दो, समझ रहे हो। ऐसे AKTU के लिए नियम है, समझ रहे हो। तो मैं बता दूं कॉपी लेकर यही अपडेट आपका आया है कि कॉपी आपका सारा चेक हो चुका है। कॉपी इतना अच्छा चेक नहीं हुआ पर ठीक ठीक ठाक चेक हुआ है। खासकर मैं आपको बताया था बीई और मैथ का कॉपी आप लोगों का बहुत ज़्यादा डिमांड आया था। मैं खुद यार एक सर से बोला, सर बीई और मैथ का कॉपी जितने भी जो एग्जामिनेशन का जो सेंटर होता है, अनुराग त्रिपाठी सर उसके बीसी हैं तो उसके कंट्रोल में रहता है सर के पास। मैं बोला खुद स्पेशली सर से कि सर मैथमेटिक्स का कॉपी, सेकंड मैथमेटिक्स 2 का कॉपी और बीई का कॉपी थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दे देना, बच्चों का पेपर थोड़ा सही नहीं हुआ है। तो इस पर कॉपी आपका अच्छा चेक हुआ है, पर सर बोले तो बैक हैं इसमें, number of the back student के हैं, पर उम्मीद करता हूँ जिसने कुछ लिखा होगा तो वो पास होगा, ठीक है। और रिजल्ट आपका क्या आएगा, रिजल्ट मैं पहले बता दिया सितंबर लास्ट, मैं आपको बताया था सितंबर लास्ट तक आपका रिजल्ट अपडेट हो जाएगा, सितंबर लास्ट है। और इससे भी डिले हुआ तो अक्टूबर फर्स्ट वीक, इससे भी डिले हुआ तो अक्टूबर फर्स्ट वीक, ठीक है। वैसे इसके ज़्यादा चांस है कि 28 29 30 तरफ आपका रिजल्ट आ जाएगा, काफ़ी ज़्यादा चांसेस आपके आने के, और आ भी जाएगा मुझे लगता है भी, क्योंकि रिजल्ट सब अब कॉपी सब चेक हो चुका है, रिजल्ट अपलोड हो रहा है आपका, और सितंबर लास्ट तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। भाई देखो मैंने आपसे कहा था स्पेशल कैरी ओवर का फॉर्म का, तो वो स्पेशल कैरी ओवर का फॉर्म का मैंने कहा था सितंबर के मिड वीक में आएगा, 20 को आ गया था सितंबर स्पेशल कैरी ओवर फॉर्म, और आ भी गया, अच्छा भी है। मुझे उम्मीद है 25 से बात देगा, पर पहले दे दिया तो उसी पर रिजल्ट भी हो सकता है कि जल्दी दे दे, तो हो सकता है कि 26 27 को आपका रिजल्ट आ जाए, रिजल्ट आपका सितंबर लास्ट में आ जाएगा, ठीक है।
और कॉपी चेकिंग का मैं बता चुका हूँ यार, कॉपी इस बार थोड़ा थोड़ा बहुत सही चेक हुआ, इतना अच्छा चेक नहीं हुआ यार। मैं आपको क्यों झूठी तरह दूँ बोलूँ यार, कॉपी थोड़ा ही सही चेक हुआ, पर यह है कि जिसने कुछ लिखा है वो पास हो जाएगा, ये है। और आपने लिखा होना चाहिए, जैसे कि मैथ में बंदे का सर मैं फार्मूला लिख के आया हूँ, फार्मूला लिख दिया, उसका मेथड लिख दिया, पर सर मैंने आंसर सबका मेरा गलत है। मैं पहले भी कह दूँ यार, मैथ में स्टेप मार्किंग चेक होती है, पर डिपेंड करता है टीचर के ऊपर कौन टीचर्स को चेक कर रहा है। कभी कभी कुछ लोग होते हैं यार जिनको आता कुछ नहीं, कॉपी चेक करते हैं साला स्टेप मार्किंग कुछ नहीं देखते, आंसर देखते हैं, ऊपर दो तीन स्टेप देखेंगे, पूरा काट देंगे, जीरो नंबर दे देंगे। ऐसे भी टीचर होते हैं यार। तो यार मैं अभी बता रहा हूँ, जिसके भी मैथ में बैक आए, मतलब एक या दो नंबर से, बहुत सीधे चैलेंज एडमिशन फॉर्म भर देना। वैसे मैं गारंटी देता हूँ, आपने कुछ लिखा है, फॉर्मूला लिखा है, तो मैं गारंटी दे रहा हूँ आपका मैथ का पेपर भी अच्छा नंबर दिए हैं सर जो कह रहे थे। बी का पेपर मैथ का पेपर, मैं स्पेशली बोला था सर से कि सर स्टूडेंट का बहुत कमेंट आया, सर बी का पेपर उनका सही नहीं हुआ है और सर मैथ का पेपर सही नहीं हुआ, नंबर ऑफ स्टूडेंट सर इसमें बहुत लोगों का कमेंट आया। तो मैं सर से स्पेशली बोल दिया हूँ यार, कॉपी सर बोला अच्छा चेक हुआ है, बस इतने सर बोले हैं। और साथ ही मैं इसका बता रहा हूँ आपको, देखो ये आपका डाउट क्लियर हो गया मैं उम्मीद करता हूँ। ठीक, अब इसका बात करते हैं कि सर हम एक सोनाली सिंह का था ये, सर हम स्पेशल कैरी ओवर का फॉर्म एग्जाम फॉर्म फिल कर चुके हैं, एग्जाम फाइल दे देते ये पढ़ चुका हूँ मैं, ठीक है। एक बार अब देखो इसका सोल्यूशन क्या है, सोल्यूशन इसका यही है, देखो जितना मैं बता रहा हूँ अभी ए के टू तरफ से इसका फाइनेंशियल नोटिस आएगा मुझे लगता है, क्योंकि मैं ए के टू को सर से बात किया, सर बोले तो वेट कर लो मैं क्लियर कर दूँगा, पर मुझे ऐसा लगता है देखो जिसका रिजल्ट लास्ट में आएगा, मीन्स आपका चैलेंज एडमिशन का रिजल्ट आ जाएगा अक्टूबर या नवंबर में आ जाएगा, पर स्पेशल कैरी ओवर का रिजल्ट इसके बाद आएगा, आएगा ना। तो स्पेशल कैरी ओवर का जो स्पेशल कैरी ओवर का जो टेस्ट पेपर है, जो एग्जाम है, वो बहुत इंपॉर्टेंट रखेगा कंपेयर टू चैलेंज एडमिशन के रिजल्ट से। यदि आपके चैलेंज एडमिशन में बैक क्लियर हो गई, मान लिया आपके चैलेंज एडमिशन में चालीस नंबर हो गए और आपने स्पेशल कैरी ओवर का फॉर्म दिया ही नहीं, आपने फिल कर दिया पर उसको दिया नहीं, आपकी मार्कशीट में एब्सेंट लिख के आएगा। मैं फिर से कह रहा हूँ, आपकी मार्कशीट में एब्सेंट लिख के आएगा, आपका एक साल बढ़ जाएगा। ध्यान रखना, जो भी साथ भर रहे हैं बहुत ध्यान रखें इस चीज़ को। साथ ही साथ यदि आपका चैलेंज एडमिशन में बैक नहीं क्लियर हुआ, चैलेंज एडमिशन में बैक नहीं क्लियर हुआ मान लिए, और स्पेशल कैरी ओवर में हो गया, तब आपका बैक क्लियर हो जाएगा। मीन्स जो कुछ करेगा आपका वो स्पेशल कैरी ओवर करेगा, स्पेशल कैरी ओवर करेगा, इतना मैं आपको बता सकता हूँ। पर देखो अभी फाइनल आ जाए नोटिस, मैं सर को किया हूँ, सर ने वेट कहा है, पर मेरे अकॉर्डिंग तो यही होने होगा, मुझे ऐसा लगता है, लगता है ऐसा हुआ है, जब इससे पहली बार भी हुआ तो ऐसे ही हुआ था। तो स्पेशल कैरी ओवर का इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है भाई, इसको आप बिल्कुल कायदे से दीजिएगा। आप सोच रहे मैं चैलेंज एडमिशन में बैक क्लियर हो जाएगा तो क्या मैं स्पेशल कैरी ओवर में का नहीं दूंगा, क्या दिक्कत है, बिल्कुल गलती मत करना। जिसका रिजल्ट लास्ट में आएगा मार्कशीट में वही अपलोड होगा। यदि आप सपोज कर लो आप पास हो गए चैलेंज एडमिशन में, आपके चालीस नंबर हो गए, हाँ मार्कशीट में अपडेट नंबर हो जाएगा चालीस, जब स्पेशल कैरी ओवर का रिजल्ट आएगा तो उसमें एब्सेंट आपका शो करेगा, उसके बाद मार्कशीट में एब्सेंट अपडेट हो जाएगा, समझ रहे हो। तो स्पेशल कैरी ओवर का जो भी छात्र फॉर्म भर रहे हो ध्यान से फिल करें यार, उन्हें लगता है कि मेरे चैलेंज एडमिशन में बैक क्लियर हो जाएगी तो मत करिएगा, मैं बता रहा हूँ, पर वेट कर लीजिएगा ट्वेंटी फाइव के बाद ही आप पेमेंट करना, जिनका भी ये सिस्टम हो इस प्रकार का, या आपको लगता है चैलेंज एडमिशन मेरे बैक क्लियर हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव के बाद ही करना, क्योंकि एकेडू के नोटिस में ऐसा नहीं लिखा है कि भाई यार कि आप चेंज एडमिशन का फॉर्म फिल किए हैं तो इसका मत करिएगा, उसमें सीधा लिखा है आपको लगता है कि आपका बैक फॉर्म बैक पेपर आपको देना है तो फॉर्म फिल करिएगा, ठीक है। तो अभी तक मैं इतना ही कह रहा हूँ, आप 25 के बाद इसको फिल करना तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो ये वीडियो बहुत मेहनत से बनती है, इस थंबनेल को बनाने में बहुत टाइम लगता है यार। तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब कर दिया करो यार, काफ़ी बच्चों तक वीडियो को बचाया करो, उससे किसी को भी नुकसान ना हो, अब समझ सके वो। और मैं बता रहा हूँ, आप मेरा telegram channel अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा, telegram channel को आप अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा, बिकॉज जितना भी अपडेट आता है, जितना भी रुको अभी कैरी ओवर का शेड्यूल जो आया, जितना भी कुछ आता है सेंटर एंटर, सब मैं टेलीग्राम पर उसका नोटिस डाल देता हूँ। इसका भी जो नोटिस आएगा वो टेलीग्राम पर मिल जाएगा आपको, तो टेलीग्राम अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। साथ ही Instagram पर भी ज्वाइन हो जाइएगा यदि आपको कोई डाउट है तो, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत।